Good morning students. Again I am continue the same chapter that is the trade, crafts and cities, है ना। ये चैप्टर को मैं फिर से आज आपको बताने जा रही हूँ। Now from the irrigation, irrigation से शुरू करते हैं, यानी सिंचाई। Rulers controlled and improve irrigation. Rulers लोग क्या करते थे? रूलर्स मीन शासक लोग क्या करते थे? कंट्रोल करके रखे थे, इम्प्रूव कराना शुरू किए इरिगेशन, यानी सिंचाई की अच्छी व्यवस्था करेंगे। उसका रीज़न क्या है कि किस जो है राजाओं को ये पता होता था कि लैंड में जितना ज़्यादा उपज होगा उतनी ज़्यादा उनको क्या मिलेगी, कर मिलेगी, तो इसलिए वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या करते थे रूलर्स, अब ध्यान देना शुरू किए सिंचाई में। They had canals, dams and ring wells constructed for the purpose. उसके लिए उन्होंने बहुत सारा जो है अपना दिमाग लगाकर कैनल्स बनवाया, डैम्स लगाए, यहाँ तक कि रिंग वेल्स भी बनाया। रिंग वेल्स क्या होता था? टेराकोटा में एक रिंग वेल्स पाया गया स्पेशली, जिसमें अगर आप देखोगे तो उस वा, उस वाल में, उस रिंग वेल्स में क्या था कि सिंचाई के लिए अच्छी व्यवस्था की गई थी। इसके साथ ही साथ रिंग वेल्स और भी पाए गए हैं जिसमें डंपिंग वेस्ट यानी वेस्ट को भी रखा जाता था, तो वेस्ट को भी बहुत सारा रखा जाएगा, धीरे धीरे करके वो सड़ के क्या बन जाएगा, खाद बन जाएगा। इस तरह से रिंग वेल्स का दोनों तरह से वो यूज़ करते थे। The use of better tools and improved farming methods help increase agriculture production. इस तरह से टूल्स भी अच्छे यूज होने लगे, आयरन के टूल्स। इसके साथ ही साथ इंप्रूव हो गया मेथड ऑफ इरिगेशन, यानी सिंचाई की भी अच्छी व्यवस्था होने लगी। तो क्या हुआ, एग्रीकल्चर बहुत तेजी से प्रोडक्शन इंप्रूव हुआ, बहुत तेजी से बढ़ा। There were the normally two crops a year. इस तरह से साल में दो क्रॉप्स होते थे। जैसे अभी हम लोग के देश में नहीं होता है, हम लोग बोलते हैं टू क्रॉप्स, आपने साइंस के बुक में पढ़ा होगा ना, एक होता है खरीफ क्रॉप, एक होता है रबी क्रॉप। सेम वैसे ही उस समय भी दो क्रॉप्स का वह नियम था, दो क्रॉप साल भर में तो उग ही जाता था। As kingdoms expanded more and more land were brought under the improved farming method. इस तरह से जैसे जैसे किंगडम्स बड़े होने लगे, एक्सपेंड मीन्स फैलने लगा, वैसे ही वैसे ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन जो है वो लोग फार्मिंग के लिए यूज़ करने लगे। This gave rise to a large crop surplus. इससे क्या हुआ, बहुत बड़े बड़े क्रॉप्स जो है, ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉप्स होने लगे, सरप्लस में ज़्यादा बचने लगा उनके पास। The surplus crops were traded. अब सरप्लस क्रॉप है वो फेंक तो नहीं देंगे ना बचा हुआ अनाज को, वो क्या करेंगे, उससे व्यापार करेंगे। तो ट्रेड करना शुरू कर दिए, व्यापार कर रहे हैं, ट्रेड दूसरे सिटीज से करेंगे। अब वो गाँव में ही तो बैठे नहीं रहेंगे व्यापार करने के लिए, गाँव के लिए तो खाने के, गाँव के लोगों को खाने के लिए सफिशियंट है, है ना अनाज। तो क्या करेंगे, उन अनाजों को वो दूसरे जगह बेचने जाएंगे। तो ट्रेड यानी व्यापार शुरू हुआ, तो यानी नगरों का, शहरों का विकास यहीं से शुरू हुआ। Trade led to the growth of town. यही ट्रेड जो था उसी के कारण क्या हुआ, नए नए नगर का पता लगने लगा। कैसे नए नए नगर आ रहे हैं, the growth of the craft. Now the Buddhist text mentioned a large number of specialized craftsmen such as the carpenters, oil pressers, stone workers, ivory workers, metal workers, jewelers, weaver, etc. Most of them worked in the towns. Some also worked in villages. अब यहाँ बुद्धिस्ट टेक्स्ट जब हम लोग पढ़ते हैं तो उसमें हमको पता चलता है कि हर एक इंसान उस समय क्या था, स्पेशलाइजेशन यूज होने लगा था। जैसे आजकल है, सबका अलग अलग वर्क होता है, जिसको ज़्यादा अच्छे से जो काम आता है वो काम करता है। उसी तरह उस समय भी स्पेशलाइजेशन होने लगा था क्राफ्ट में, यानी जिसको जैसा जो काम आता वो वही काम करने लगा। जैसे कारपेंटर हुआ, वो बढ़ई जो है अपना लकड़ी का काम कर रहा है। ऑयल प्रेशर्स जो हो गए वो ऑयल का काम कर रहे थे। स्टोन वर्कर्स स्टोन वाला काम कर रहे थे, है ना। इसके अलावा आइवरी वर्कर्स होते थे, यानी हाथी दांत का जो है वर्क जो कुछ कुछ अलग करते थे। मेटल वर्कर्स यानी मेटल का यूज़ करके जो वर्क किया जाता था, मेटल्स का यूज़ करके कुछ चीज़ें बनते थे, वो अलग वर्कर करते थे। ज्वेलर्स यानी जेवरात बनाने वाले दूसरे कोई वर्कर्स हुआ करते थे। वेवर्स कपड़े बुनने वाले अलग होते थे। इस तरह से अलग अलग जिसको जो स्पेशलाइजेशन होता था उस तरह से वो वर्क किया करते थे। Most of them worked in the town. उसमें से ज़्यादातर लोग क्या कहाँ पर काम करते थे, गाँव में नहीं रहते थे ये लोग, ज़्यादातर नगरों में रहा करते थे। Some also worked in villages. इसमें से कुछ लोग तो विलेज में भी रह के वर्क किया करते थे। Now the archaeological excavations at the site of early towns have revealed various things made by the craftsmen. अब आर्कियोलॉजिकल साइट से हम लोग को बहुत सारा चीज़ पता चलता है कि उस समय क्राफ्टमैन क्या क्या करते थे। This include the iron tools, coins, burned bricks and the sculptures. A type of black shiny pottery called the Northern Black Polish ware has been found in the both North and South Indian cities. It was probably made in the North India and taken to the South India by traders. यहाँ पे लिखा गया है, बताया जा रहा है कि आयरन के टूल्स तो ज़्यादातर स्पेशली हम लोगों को क्या कहाँ से पता चलता है, आर्कियोलॉजिकल सोर्स से पता चलता है कि हम लोग खुदाई में पता चला, अच्छा वो लकड़ी के आयरन के यानी लोहा के टूल्स का यूज़ करते थे, औजारों का प्रयोग करते थे। इसके अलावा सिक्के मिले हमको, बर्न्ट ब्रिक यानी कि पके हुए ईंटें मिले, स्कल्पचर्स मिले जिसमें लिखा जाता था वो सभी कुछ मिले। इसके अलावा ब्लैक पॉटरी हम लोगों को मिला, यानी वो बर्तन में काला रंग लगाया करते थे, पॉलिश किया करते थे, और ये दोनों जगह से हमें मिला है, नॉर्थ और साउथ इंडियन दोनों सिटीज़ से हमको देखने को मिला है। इस तरह से हमको पता चलता है कि साउथ इंडियन इंडियन ट्रेडर्स जो है नॉर्थ इंडिया आया करते थे बेचने के लिए, और नॉर्थ इंडियन ट्रेडर्स कहाँ जाते थे, साउथ इंडिया अपने सामानों को बेचने जाया करते थे। The craftsmen of a particular kind often settles together in place close to the source of the raw materials और near trade routes and markets. अब देखिए क्राफ्टमैन और एक ही पर्टिकुलर चीज़ का, यानी जो जिस चीज़ का व्यापार करता है वो अपने रॉ मटेरियल्स के आसपास में ही अपना जो है व्यापार करना चाहता था, यानी कि जहाँ पर उसको कच्चा माल मिलेगा वहीं तो वो व्यापार करेंगे। जैसे कारपेंटर है वो जंगल के आसपास में रहेगा, है ना। मैं जैसे अभी मिनरल्स निकालने वाला मेटल वर्कर्स होगा तो वो जहाँ पर रॉ मटेरियल्स उसको खदान से मिलता होगा वहाँ पर, और जहाँ से निकल रहा वहाँ पास में रहना उसको अच्छा लगेगा। जो मतलब पॉटर है तो उसको क्या है, क्ले जहाँ पर मिट्टी मिलती होगी उसके आसपास में वो अपना काम करेगा। इस तरह से सब लोग रॉ मटेरियल्स के आसपास में ही अपना वर्क किया करते थे। Thank you.